न लौकी, न पपीता। आज हमने प्याज से कोफ्ते बनाए हैं जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं और हर घर में प्याज आसानी से मिल जाता है। नमस्कार दोस्तों, Only Usha Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई लिया है, उसमें दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो जीरा तो जीरा हमने आधा चम्मच डाला है, एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, दो छोटी इलायची, चार लौंग डाल देंगे और तीन प्याज को मैंने कट करके रख लिया है और दस बारह दाना लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा इसे डाल देंगे। हल्का ब्राउन होने तक इसे भून लेंगे। कोफ्ते की ग्रेवी गाढ़ी और टेस्टी बने तो उसके लिए हमने थोड़े से मखाने और काजू डाल दिए हैं। इसे मिला लेंगे। दो मैंने यहाँ पे लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को काट के इसमें डाल देंगे, इसे अच्छे से मिला लेंगे। इस समय फ्लेम को आपको मीडियम रखना है और टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाएँ तो हमने आधा चम्मच नमक डाला है। आधी कटोरी पानी डाल देंगे ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाएँ और इसे ढक करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तो जब तक प्याज टमाटर पक रहे हैं तब तक हम देखते हैं अगली तैयारी को। तो ये देखिए हमने छः सात प्याज को इस तरह कट करके रख लिया है। इसे हम हाथों से इस तरह इसके लच्छे को अलग कर देंगे। ऐसे हाथों से मैश करेंगे तो इसके लच्छे अलग हो जाएँगे। तो अब हम इस प्याज के ऊपर एक कटोरी बेसन डाल देंगे। तो मैंने मीडियम साइज़ की कटोरी का इस्तेमाल किया है। दो हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हींग, वन फोर्थ चम्मच बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा सफ़ेद नमक और वन फोर्थ चम्मच हल्दी। यानी कि नमक आपको स्वाद के अनुसार डालना है और धनिया डालकर इसे पहले मिला लेंगे। अब इसमें हम वन फोर्थ कटोरी पानी डाल देंगे, यानी कि आपको पानी बहुत थोड़ा सा डालना है क्योंकि प्याज भी पानी छोड़ता है। तो ये देखिए हमने थोड़ा सा पानी लिया है, इसे डाल करके प्याज और बेसन को मिला लेंगे। जैसे हम प्याज की भजिया बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह, लेकिन इसमें बेसन कम पड़ेगा। प्याज में बेसन भजिया की तरह नहीं पड़ेगा, उससे थोड़ा सा कम ही पड़ेगा। तो ये देखिए फ्रेंड, बेसन और प्याज अच्छे से मिक्स हो गए हैं और ये बंधने लगे हैं। तो इस मिश्रण को अभी हम साइड पे रख देते हैं और चलते हैं गैस की तरफ। तो ये देखिए प्याज और टमाटर अच्छे से गल गए हैं। तो इसे हम कलछी से थोड़ा सा इस तरह मैश कर देंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडे हो जाएं तो इसका हम पेस्ट बना लेंगे। प्याज टमाटर अच्छे से ठंडे हो जाएं तभी आप इसका पेस्ट बनाइए। तो अब चलते हैं कोफ्ते बनाने के लिए। तो ये देखिए कोफ्तों को हम गोल शेप दे देंगे इस तरह, हाथों से इस तरह दबाएंगे तो गोल शेप हो जाएगा और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम एक एक करके डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। तो इस समय आपको फ्लेम मीडियम रखना है ताकि कोफ्ते अच्छे से अंदर तक पक जाएं।
कच्चे न रहें, नहीं तो ऊपर से कलर आ जाएँगे और अंदर से नहीं पकेंगे यदि आपने हाई फ्लेम रखा तो। तो अब हम इसे पलट देंगे और गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा, तब इसे हम निकाल लेंगे। तो एक बैच के कोफ्ते फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे और दूसरे बैच को भी कढ़ाई में डाल देंगे, उसे भी फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, कोफ्ते तो फ्राई हो गए हैं, अब चलते हैं इनकी ग्रेवी बनाने के लिए। तो कढ़ाई में ऑयल ज़्यादा है तो इसे हम पलट लेंगे, थोड़ा सा ऑयल इसमें रखेंगे। तो ये देखिए, हमने जो प्याज टमाटर को पका के रखा था उसका पेस्ट बना लिए हैं। एक प्लेट में हमने आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, इसे अच्छे से मिला करके रख लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने कढ़ाई में वही ऑयल का इस्तेमाल किया है, तो आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, दो यहाँ पे तेज़पत्ता, थोड़ी सी हींग और करी पत्ता डाल देंगे। ये सब चटक जाएँगे तो ये मसाला डालेंगे। आंच को बहुत लो रखना है आपको ताकि मसाले जले नहीं। और जो मैंने पेस्ट तैयार करके रखा है उसे डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो दो से तीन मिनट तक इन मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और भून लेंगे। इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और थोड़ा गाढ़ी भी बनेगी क्योंकि हमने मखाने और काजू का इस्तेमाल किया है। तो आप जब भी pyaaz ke kofte बनाएं तो मखाने और काजू ज़रूर डालें इस पेस्ट में। दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो अब हम कोफ्तों को डाल देंगे और इसे मिला लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ी ग्रेवी या बहुत ज़्यादा पतली ग्रेवी नहीं चाहिए, मीडियम ग्रेवी चाहिए। तो हम इसमें दो ग्लास पानी डाल देंगे, थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे। नमक हमने कई जगह इस्तेमाल किया है तो नमक इसमें बस थोड़ा सा डालेंगे और इसे ढक करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि हमने थोड़ा सा नमक का इस्तेमाल किया है। अब इसे हम ढक देंगे और तीन से चार मिनट तक इसे पकने देंगे। कोफ्ते बहुत जल्दी नरम हो जाएँगे क्योंकि हमने बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया था। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हो गए हैं और कोफ्ते अच्छे से पक चुके हैं, एकदम नरम हो चुके हैं। ये देखिए ग्रेवी भी ठीक हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो तैयार हो गए हैं pyaaz ke kofte. देखिए कितने नरम हो गए हैं। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ऊपर से थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे। इसे आप पराठा, रोटी, चावल किसी के भी साथ खाएंगे, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी दिख रही है और कितने अच्छे कोफ्ते दिख रहे हैं। खाने में तो टेस्टी हैं ही। तो एक बार आप pyaaz ke kofte मेरे तरीके से बना कर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। Thanks for watching my video.